मिर्ची पाउडर है, ये धनिया है। इसमें सबसे अहमियत क्या है जो आप 10 किलो अगर पीसिएगा तो 10 किलो ही निकलेगा, माने इसमें जलन नहीं है, माने शॉर्टेज इसमें बिल्कुल ही नहीं है, माने जितना आप माल पीसिएगा उतना ही निकलेगा एकदम।
अच्छा अच्छा, शॉर्टेज इसमें नहीं जाता है। अच्छा अच्छा
बिजली लिया हुआ है, पाँच का मोटर है, वो दस का मोटर है।
अच्छा।
मैनुअल आप इस पर जितना माल निकाल सकते हैं, दो कुंटल तीन कुंटल पर जितना आपको सक्षम हो एक दिन में निकलेगा।
दोस्तों नमस्कार, मैं जितेंद्र यादव और आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel JITE TEACH में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस 10 एचपी जो है पंजाब मॉडल Pulverizer Machine के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। बल्कि बहुत सारे लोगों का कमेंट था कि इस मशीन का डेमो चाहिए, मतलब चलता हुआ वो देखना चाहते हैं। तो जो है Krishna Enterprises से जहाँ पे मशीन लगी हुई है वहाँ पे आज हम लोग जो है जाएंगे और जा कर के वहाँ से आपको लाइव दिखाएंगे, लाइव पिसाई दिखाएंगे, मसाला का जो है वहाँ प्लांट लगा हुआ है, किस प्रकार से मसाला पीसा जाता है, किस प्रकार से पैकिंग किया जा सकता है, सारा इन्फॉर्मेशन जो है इस वीडियो के माध्यम से आज देने वाला हूँ। सो अगर आप आटा चक्की का बिजनेस या फिर मसाला प्लांट को स्टार्टअप करना चाहते हैं तो आप आज के इस वीडियो में जो वीडियो में आप अंत तक बने रहिएगा, पूरा इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं, पूरा जानकारी देने वाला हूं। सो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दिए। चलिए शुरू करते हैं आज के इस नॉलेजेबल वीडियो को। तो दोस्तों मैं पहुंच चुका हूं उस जगह पे जहां पे Krishna Enterprises की जो है मशीनी लगी हुई है और यहां पे दो मशीनी लगी हुई है। एक आप देख पा रहे हैं ब्लोअर टाइप जो है वो Pulverizer Machine है जिस पे हर तरीके का मसाला का पिसाई किया जाता है। दूसरा ये जो लगा हुआ है ये विदाउट ब्लोअर टाइप है, इसमें जो है इसमें आटा, बेसन, सत्तू इस टाइप की जो भी आइटम है वो इसमें पिसाई की जाती है। तो दो मशीन यहाँ लगी हुई है। अभी मैं आपको बात करवाऊंगा जो यहाँ के जो पिसाई करते हैं, जो मैनेजर हैं यहाँ के, इस मला, मसाला प्लांट का मैनेजर है, उनसे मैं बात करवाऊंगा। साथ ही साथ इनका मैं ब्रांड भी मैं बताऊंगा। अभी तो ये देख पा रहे हैं इस प्रकार के रैपर में ये मसाला पैकिंग करके सेल करते हैं और भी बहुत सारा अभी पैकिंग करके यहाँ पे रखा हुआ है, ये सब देख पा रहे हैं। कुछ ब्रांडेड भी मैं दिखाऊँ आपको, तो ये ब्रांडेड रैपर ले करके आप इस टाइप का जो है पैकेट बना करके और इस टाइप का मिनी प्लांट आप स्टार्टअप कर सकते हैं, चाहे आप टाउन में हो, शहर में हो। जगह की अगर बात की जाए तो जगह आप देख सकते हैं काफ़ी छोटी सी जगह, यानी मैं कहूँ इन दोनों मशीनों को केवल 10 बाई 10 बाई 10 के जगह पे जो है इस टाइप का बिजनेस स्टार्ट किया जाए। तो किसी भी नए प्रोडक्ट को अगर आप लोग सपोर्ट कीजिएगा तो वो बहुत आगे तक जाएगा। और किसी भी आइटम में अगर आप बिजनेस से कोई स्टार्टअप कर रहे हैं और प्रोडक्ट का क्वालिटी आप सही रखते हैं तो आपका जो है वो प्रोडक्ट मार्केट में चलेगा ही चलेगा। तो आइए मैं मिलवाता हूँ यहाँ के जो एमडी है, जो डायरेक्टर है, जो देख रेख करते हैं उनसे। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे वीडियो में।
Thank you. बोलिए।
अ, सर कहें यहाँ पे आप कौन कौन सा प्रोडक्ट जो है पीस कर पैकिंग करते हैं?
देखिए, इसमें मेरा हल्दी है, ये मिर्ची पाउडर है, ये धनिया है।
अच्छा।
इसमें सबसे अहमियत क्या है जे आप 10 किलो अगर पीसिएगा तो 10 किलो ही निकलेगा, माने इसमें जलन नहीं है, माने शॉर्टेज इसमें बिल्कुल ही नहीं है।
हम्म। अच्छा अच्छा। शॉर्टेज इसमें नहीं जाता है।
माने जितना आप माल पीसिएगा उतना ही निकलेगा, एकदम एक बार में निकलेगा, दो बार तीन बार करने का ज़रूरत नहीं है।
अच्छा अच्छा।
हल्दी पीसिए चाहे मिर्चा पीसिए।
अच्छा, थोड़ा बिजली के बारे में बताइए कि इन दोनों मशीनों के लिए कितने कितना बिजली यहाँ पे जो है अभी लिया हुआ है?
इसके लिए कुछ थ्री फेज बिजली लिया हुआ है, पाँच का मोटर है, वो दस का मोटर है। मैनुअल आप इस पर जितना माल निकाल सकते हैं, दो कुंटल तीन कुंटल पर जितना आपको सक्षम हो एक दिन में निकलेगा।
मोटर दोनों पर कितना, एक पर पाँच एक पर दस, थ्री फेज।
हाँ, एक पर पाँच है, एक पर दस है, थ्री फेज है, थ्री।
अच्छा अच्छा, अगर हम उस पर चाहे कि अब दस दस के जगह पंद्रह एच पी का मोटर लगाना।
नहीं तो पंद्रह एच पी का मोटर आपके इसी से संभव है काम। अगर ज़्यादा अगर कॉस्टली होगा तो पंद्रह का लग सकता है।
अच्छा, दस एच पी में ही इतना प्रोडक्शन है कि पंद्रह का लगाने का कोई ज़रूरी नहीं।
हाँ, इतना प्रोडक्ट आपको ज़रूर कोई ज़रूरत ही नहीं है आपको, बस।
तो दोस्तों मैं बता दूं कि ये इस मशीन को ऑपरेट करते हैं और इनका कहना है कि 10 एचपी में जो है इतना प्रोडक्शन है कि जो है सर जाली के बारे में बताइए कि इस मशीन के साथ जाली कितना आता है।
जाली आपको एक मशीन में पांच जाली आता है, आपको जितना मोटा चाहिए जितना बारीकी चाहिए वो अनुसार से जाली लगाइए बस, और इसमें कोई ताम झाम नहीं है, बस जाली के ऊपर ही काम करना है बस।
अच्छा अच्छा। इस मशीन की अगर बात की जाए तो सर फाउंडेशन जो हुआ है वो कितने फीट तक फाउंडेशन कर देने से ये चलेगा?
डेढ़ फीट बहुत हो गया।
डेढ़ फीट बहुत हो गया। तो पुरानी जो पत्थर वाली चक्की है उससे कहीं ना कहीं इसका जो है कम ही रहेगा, तो ये जो है वाइब्रेट करने वाला नहीं है।
डेढ़ फीट का नहीं है।
जगह की बात की जाए तो कितनी कम जगह में अगर एक मशीन से कोई शुरुआत कर रहे हैं तो कितनी कम जगह में शुरुआत की?
एक मशीन में अगर शुरुआत कर रहे हैं तो दो मशीन का दस फीट बाई दस फीट जगह इसके लिए अवेलेबल है, सब कुछ आप उसी में कर सकते हैं, मसाला रख सकते हैं, पीस सकते हैं, जो मर्जी।
अच्छा अच्छा, ये ये पैकेट जो आपने दिखाया कि इस तरीके का जो पैकेट है तो ये किस प्रकार से सीलिंग होता है?
ये मशीन इसमें पैक करके उसमें हम मशीन है उसमें चिप कर दीजिए, अब बस पैक आधा किलो, पाँच सौ, सौ ग्राम, एक किलो जो भी है सब आप पैक कर दीजिए, बस बात ख़त्म।
अच्छा अच्छा, वो तौल के इसमें पैक कर दीजिए। अच्छा
हाँ, ये एक नंबर ब्रांडेड है, कहीं भी आप इसके लिए आप लड़ सकते हैं।
अच्छा, अगर मार्केट में किन्हीं लोगों को अगर थोक रेट में इस तरीके का मसाला चाहिए या कोई लोग इस तरीके का मशीन ले रहे हैं और उन्हें रॉ मटेरियल, कोई लोग अगर इस टाइप का जो है बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, उनको अगर मसाला चाहिए, रॉ मटेरियल चाहिए तो क्या यहाँ से प्रोवाइड हो जाएगा?
हाँ। हाँ, एकदम हो जाएगा।
तो दोस्तों काफ़ी कम अगर लागत की बात की जाए तो इसमें लागत कितना लग सकता है, एक अप्रॉक्स में बता दीजिए, जोड़ कर नहीं, लगभग में बता दीजिए।
लगभग में अभी तो कंपनी बना के भेजा हुआ है, उतना हमको नहीं है, हम तो यहाँ काम करने वाले हैं।
अच्छा अच्छा
अभी बात के लिए हमको नहीं अनुभव है जो कितना का है नहीं है।
अच्छा, तो यहाँ पे जो है वो ऑनर अभी नहीं है, ऑनर कहीं मार्केट में निकले हुए हैं, बल्कि ये यहाँ मशीन को ऑपरेट करते हैं। और इनके माध्यम से मुझे पता चला कि औरों पल्वराइजर की अपेक्षा इस मशीन का प्रोडक्शन काफ़ी बेस्ट है। इसमें पाँच जाली दिया जाता है, साथ ही साथ इसका जो चेम्बर क्वालिटी है वो काफ़ी हेवी है। तो यहाँ का वीडियो मैं पहले भी एक बार बता बना चुका हूँ, जो ममता अगरबत्ती के नाम से वीडियो वो बना हुआ है, और वो अगरबत्ती बिजनेस से जो है यहाँ स्टार्टअप हुआ था लघु उद्योग का। आज अगरबत्ती से लेकर के यहाँ सत्तू, बेसन, मसाला, आटा प्लांट का जो है मिनी प्लांट स्टार्ट हो चुका है। और ये मशीनें जो है इस टाइप की अगर आप मशीन को ख़रीदारी करना चाहते हैं या डेमो लेना चाहते हैं तो आप विजिट कर सकते हैं Krishna Enterprises में। Krishna Enterprises में इस तरीके का जो है मशीन का सेटअप किया जाता है, उसे जो है वहाँ ऑपरेट करना सिखाया जाता है और आपको रॉ मटेरियल के साथ साथ मशीन जो है आसानी से प्रोवाइड करके आपके बिजनेस को स्टार्ट करा दिया जाएगा। तो दोस्तों इस मशीन को चला करके एक बार मैं दिखाता हूँ कि ये किस प्रकार से चलती है। तो लाइव डेमो में अभी मैं दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों इसमें मशीन का साउंड देख सकते हैं, बिल्कुल एकदम नॉर्मल सा साउंड है। इसमें मोटर का सिर्फ आवाज़ है, इसमें कोई ख़ास जो है इसमें आवाज़ नहीं आता है। दोस्तों अभी बेसन की पिसाई की जा रही है और ये जो देख रहे हैं ब्लोअर टाइप, इस पे इधर मसाला की पिसाई की जाती है। तो दोनों प्लांट के लिए, जैसे बेसन सत्तू प्लांट के लिए अलग मशीनें हैं और ये मसाला प्लांट के लिए ये जो है ब्लोअर टाइप पल्वराइजर 10 एचपी में है। तो दोनों ही मशीनों को जो है यहाँ लगा करके जो है वर्क को स्टार्ट किया गया है। तो अब आइए मैं दिखाता हूँ कि ये जिस क्वालिटी में पिसा है वो किस क्वालिटी का जो है ये पिसा है। तो दोस्तों देख सकते हैं कितना बेस्ट क्वालिटी में जो है ये बेसन की पिसाई। तो इसी तरीके से जो है हर क्वालिटी में जो है ये मसाला का पिसाई करती है, सत्तू का पिसाई करती है और बेस्ट क्वालिटी का जो है प्रोडक्ट निकालती है।
की है। तो आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अब अगले वीडियो में एक नए आइडिया के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।